क्या आपके भी काम बनते बनते बिगड़ जाते हैं? क्या आपके भी रिश्तेदारों को आपकी आने वाली योजनाओं का पता होता है? आप भी थोड़ी सी सफलता मिलने के बाद उसका ढिंडोरा तो नहीं पीटने लगते? आप अपनी खुशी कंट्रोल नहीं कर पाते और अचानक उसके बाद आपका सर भारी होने लगता है, स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता। अगर हाँ तो जान लीजिए इसके पीछे बुरी नजर हो सकती है। दोस्तों, jyotish शास्त्र के अनुसार ग्रह दोष के अलावा बुरी नजर या नजर दोष से भी आपके सारे काम खराब हो सकते हैं। यहाँ तक कि बुरी नजर का आपके स्वास्थ्य पर भी विपरीत असर पड़ता है। तो चलिए जानते हैं कौन सी हैं वो राशियां जिन्हें बुरी नजर सबसे ज्यादा लगती है। नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे आज के इस खास कार्यक्रम में। मैं हूं आपके साथ अनुष्का सिंह। jyotish शास्त्र के अनुसार जो जातक राहु, शनि और मंगल से प्रभावित होते हैं, कहा जाता है कि उनको जल्दी नजर लग जाती है। अगर बात करें मेष और वृश्चिक राशि वालों को नजर तब लगती है जब उनकी कुंडली में मंगल पीड़ित हो या फिर नीच का हो जाए। इसके अलावा jyotish शास्त्र में कहा गया है कि मेष और वृश्चिक वालों का मंगल मजबूत होते हुए अगर राहु और शनि के प्रभाव में हो तो उनकी नजर दूसरों को लग जाती है। कर्क राशि की कुंडली में यदि चंद्रमा कमजोर हो या फिर नीच का हो जाए तो उनको भी दूसरों की नजर परेशान कर सकती है। सिंह राशि की कुंडली में अगर सूर्य कमजोर है, मिथुन और कन्या राशि में अगर बुध कमजोर है तो जल्द ही नजर लग जाती है। धनु और मीन राशि के बारे में कहा जाता है कि यदि उनकी कुंडली में गुरु कमजोर हो तो जल्द ही नजर लग जाती है। अगर बात करें वृषभ और तुला राशि की तो उनमें गुरु के कमजोर होने पर नजर लग जाती है, जबकि मकर और कुंभ में शनि के पीड़ित होने पर नजर जल्दी लग जाती है। तो दोस्तों, ये थी राशियों की बात। jyotish के अनुसार गढ़ मूल नक्षत्र में जन्मे जातकों को सबसे ज्यादा नजर लगती है। jyotish ऐसे जातकों को सलाह देते हैं कि ये कभी भी दूसरों के सामने अपनी योजनाओं का बखान ना करे। चलिए अब आपको बताते हैं कि नजर दोष या बुरी नजर से कैसे बचे। jyotish विद्वान के अनुसार नमक को 3 बार अपने ऊपर से घुमाकर वार दे और जल में प्रवाहित कर दे। शनिवार के दिन हनुमान जी के मंदिर में बजरंग बली के कांधे से सिंदूर लाकर नजर लगे जातक के मस्तक पर लगा दे। jyotish की सलाह से काला धागा धारण करे या काला टीका धारण करे। विज्ञान भी ये मानता है कि काला रंग बुरी एनर्जी को रोकता है। बुरी नजर उतारने के लिए चंदन की सुगंध का प्रयोग करें। जल में केवड़ा मिलाकर उस जल से स्नान करें।
इसके अलावा रुई के 7 दाने, साबुत नमक की 7 छोटी छोटी डली, 7 साबुत लाल मिर्च नजर से सिर के ऊपर से 7 बार उतार कर जलती आग में डाल दें। ध्यान रखें कि इस क्रिया को करते समय किसी की टोक नहीं लगनी चाहिए। तो दोस्तों, ये थे कुछ असरदार उपाय। आपको आज का वीडियो कैसा लगा? क्या आप भी बुरी नज़र जैसी चीज़ों पर विश्वास करते हैं? अगर हाँ तो कमेंट करके अवश्य बताएं। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे जितना हो सके उतना शेयर कीजिए, चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।